Welcome dear friend, स्वागत है आपका Pal pal real vlog में। तो क्या कभी आपने भी सिल्वर फॉइल पेपर को अपने बालों में यूज किया है? नहीं किया है तो आप ज़रूर करोगे ये वीडियो देखने के बाद। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, बने रहिएगा वीडियो में। तो यहाँ पर मैंने सिल्वर फॉइल पेपर ले लिया है और अब इसमें से मैं दो इंच चौड़ी पट्टियाँ काटने वाली हूँ इस तरीके से, जैसे मैं यहाँ पर काट कर दिखा रही हूँ आपको। तो आप अपने हिसाब से कीजिए, किसी के बाल ज़्यादा मोटे होते हैं, किसी के पतले होते हैं, तो अपने हिसाब से कर लीजिएगा, बाद में कट कर लीजिएगा, कोई बात नहीं है। लेकिन मैं भी तीन से चार पट्टियाँ काट रही हूँ इसमें से, और जब मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और बाद में इसमें से ले लूँगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर सकते हैं, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तो ज़रूर कीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, और हो सके तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, और एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। तो यहाँ पर ये स्टेप मैंने कट कर ली है फॉइल पेपर की, सिल्वर फॉइल पेपर की, और अब देखिए हम इसे फोल्ड करेंगे। चाहे तो आप इस तरीके से भी इसे फोल्ड कर सकते हैं, पट्टी की तरह जो पतली पतली स्टेप होती हैं इस तरीके से आप फोल्ड कर सकते हैं। दो तीन तरीके से आप फोल्ड कर सकते हैं इसे, वो आपकी मर्जी है। लेकिन पट्टी थोड़ी चौड़ी सी कट करिएगा, ज़्यादा पतली कट करेंगे तो फिर वो टूट वगैरह जाती हैं, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ आपको। तो यहाँ पर इस तरीके से फॉइल पेपर को फोल्ड कीजिएगा, फिर इस तरीके से दबा दीजिएगा, अंगूठे और फिंगर से इस तरीके से दबा दीजिएगा। चाहे आप मतलब आपका मन है, आप किसी भी तरीके से इसे दबा सकते हैं। तो मैं आपको केवल आइडिया दे रही हूँ। यहाँ पर आप इस तरीके से मुट्ठी से भी भींच सकते हैं इस पेपर को इस तरीके से, देखिए। तो बस यहाँ पर मैंने इनकी जो पट्टियाँ हैं वो थोड़ी सी मतलब के सेट कर ली हैं फॉइल पेपर की। और अब मैं आ गई हूँ अपने बालों को लेकर यहाँ पर, क्योंकि अब मैं इसमें कंघी कर रही हूँ। आपको ध्यान देना है, कंघी सबसे पहले ज़रूर करनी है बालों में अपने। तो यहाँ पर मैं क्लेचर लगा लेती हूँ, इनके पार्ट्स करने हैं ना मुझे, थोड़े थोड़े पार्ट्स हमें बालों के अपने लेने हैं। और फिर देखिए इस तरीके से जो फॉइल पेपर की पट्टियाँ हमने बनाई हैं ये अपने बालों में इस तरीके से लगा लेनी है। तो थोड़ी घुमा दीजिएगा आप, और अगर ये इस तरीके से ना रुके ना, क्योंकि फिसलती है बालों में, तो आप क्या कीजिएगा, आपके पास जो पिन होती है हेयर पिन, चिमटी इस तरीके की है, तो आप ये लगा लीजिएगा ऊपर इस तरीके से, ताकि जो सिल्वर फॉइल पेपर आप लगाओगे बालों में तो ये फिसल के नीचे ना आए। तो आप इस तरीके से भी इसे लगा सकते हैं। तो अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देखिए बालों को और ये जो फॉइल पेपर है इसे हमें आपस में ट्विस्ट करना है। ध्यान रखिएगा, थोड़ा मतलब टाइटली कीजिएगा, क्योंकि ढीला अगर हम इसे करेंगे तो उतना अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। और हो सके तो फ्रेंड आप जब हेयर वगैरह धोते हैं ना तो थोड़े नमी नमी से बाल होते हैं ना, गीले गीले से, तब ये कीजिएगा तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलने वाला। तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरे बालों में लपेट ली है और मेरे बाल थोड़े से लंबे हैं ना तो इसलिए ज़्यादा फॉइल पेपर यहाँ पर मुझे लगने वाला है। और नीचे से देखिए अच्छे से दबा देनी है ये, ताकि नीचे से जो हमारे बालों के सिरे हैं वो भी इस फॉइल पेपर में सेट हो जाएं। या फिर आप इस तरीके से देखिए फॉइल पेपर को कट कीजिएगा और इस तरीके से जैसे बाती बनाते हैं ना इस तरीके से कर लीजिएगा। ऐसे करने से ना थोड़ा ये मजबूत हो जाता है। तो बस इस तरीके से आप इसे लपेटेंगे तो ये और भी अच्छा रहता है। तो यहाँ पर मैंने रबड़ डाल दी है, यहाँ पर सिल्वर फॉइल पेपर जहाँ पर नीचे ख़त्म हो गया था ना ये, क्योंकि इसकी थोड़ी सी लेंथ कम होती है, तो यहाँ पर इसमें मैंने अटका दिया है ये और अब मैं इसे ट्विस्ट करूँगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये करना तो बहुत ज़्यादा ईजी होता है, बस ये है थोड़ा ध्यान रखते हैं, थोड़ा मतलब टाइटली हमें करना होता है और थोड़े से हल्के से गीले बाल होते हैं ना तो मतलब और अच्छा रिजल्ट मिलता है इसमें। तो इस बात का आप ध्यान रख सकते हैं। मतलब पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आप चाहे तो बाल धुले हुए भी ना हो तो आप हल्का सा पानी हाथ पे लेकर जैसे तेल लगाते हैं ना इस तरीके से पानी को अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं और फिर आप इसे करके देखिएगा फ्रेंड, आपको हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट मिलने वाला है। तो इस तरीके से देखिए ये भी मैंने फोल्ड कर लिया और थोड़ा सा सिल्वर फॉइल पेपर का टुकड़ा मैं इसमें जो इसकी फुंगल है बालों की उसमें नीचे से ये लगा देती हूँ, सेट कर देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमें कुछ कर लेना है ये। तो बस इस तरीके से एक बार लगाने में थोड़ा सा मेहनत तो लगती है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही बेस्ट निकल के आता है। चाहे तो आप घर में किसी अपनी सिस्टर की, मम्मी की, भाभी की घर में हेल्प ले सकते हैं अगर आपसे भी नहीं होने का तो ये। तो बस इस तरीके से मैं कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास कोई नहीं है, मैं अपने आप ही करूँगी भाई। तो इस तरीके से कोई दूसरा होता है करने वाला तो बहुत अच्छे से ये हो जाता है। तो बस इस तरीके से हमें ये थोड़ा सा बालों के ऊपर इस फॉइल पेपर को लगा देना है। तो अच्छे से लगा लिया था यहाँ पर मैंने, देखिए पूरे में मैंने लगा लिया है। एक साइड के बाल ही मैं आपको करके दिखाऊंगी क्योंकि आपको मैं लाइव दिखाने वाली हूँ कि इसका रिजल्ट कैसा आता है। एक तरफ के बाल मैंने छोड़ दिए और एक तरफ के बाल मैंने इस तरीके से फॉइल पेपर में सेट कर लिए हैं अपने, और यहाँ के ये वाले बाल मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि आपको रिजल्ट साफ साफ पता चल चुके। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे बाल इकट्ठे कर लिए, फोल्ड कर लिए हैं और यहाँ पर अब मैं इसमें लगा देने वाली हूँ क्लेचर। और इसे लगाने के बाद हमें कम से कम तीन घंटा ये ज़रूर रखने हैं इसी तरीके से फ्रेंड। तो आप इस तरीके से क्लेचर लगा दीजिएगा और आराम से अपना काम वगैरह करते रहिएगा। तो ये बाल मैं बस ऐसे ही छोड़ देने वाली हूँ। अब देखिए दो घंटे बाद मैं आ गई हूँ, तो मेरे पास टाइम नहीं था क्योंकि शाम हो चुकी थी फ्रेंड, और फिर मुझे छत पे आना पड़ा वीडियो बनाने के लिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा शाम हो चुकी थी। तो फिर मैं छत पे आई वीडियो बनाने के लिए, तो छत पे थोड़ा सा उजाला मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको खोल कर दिखा देती हूँ अब इन बालों की हालत कैसी हो गई है। और अभी ठंडी का भी मौसम है तो स्वेटर भी मैंने पहन रखा था क्योंकि ठंड लग रही थी छत पे आने के बाद।
तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको खोल के दिखा दिया है फ्रेंड, ये देखिए इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मुझे यहाँ पर मिला है। ये देखिएगा फ्रेंड, देखिए सिल्वर फॉइल पेपर बहुत ही अच्छा काम करता है बालों को जो फोल्ड करने में। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से कर्ली हो जाते हैं हमारे बाल। जब हम पार्लर में जाते हैं तो बहुत सारे पैसे देते हैं या फिर अपने पास वो सब चीज़ें खरीद के नहीं रख पाते हैं जिसकी हमें ज़रूरत होती है इस तरीके से बालों को घुंघराले करने में। तो यहाँ पर देखिए इसका, ये देखिए रिजल्ट है, देखिए फ्रेंड, वाह कितना खूबसूरत इसका मतलब कि मुझे रिजल्ट मिला था इसका। और मैंने तो जल जल्दी में किया था और अपने हाथ से किया था और फर्स्ट बार किया था फ्रेंड, कभी किया भी नहीं था। तो इसका रिजल्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है, यानी कि मेरा मन खुश हो चुका था। तो बाद में मैं सोच रही थी कि काश मैं दोनों तरफ के कर लेती तो मुझे बहुत अच्छा लगता। तो यहाँ पर देखिए देखिए कितने प्यारे बाल हो गए हैं। और जिनके छोटे बाल होते हैं ना, थोड़े मेरे से आधे बाल होते हैं, तो उनके बालों में और भी अच्छे से हो जाता है, क्योंकि छोटे बालों में सिल्वर फॉइल पेपर हम अच्छे से लगा सकते हैं, थोड़े लंबे बालों में थोड़ी सी दिक्कत सी हो जाती है। तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए सारे जो बाल हैं बहुत ही अच्छे से मतलब मेरे फोल्ड हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे मुझे यहाँ पर ये लग रहे थे। तो शादी पार्टी में अगर आप जाना चाहते हैं और आप इस तरीके से अपने बालों को करना चाहते हैं तो आप घर पर ईजीली कर लीजिएगा। तो तीन घंटे अगर आप रखेंगे तो और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप आ, मैंने तो सवेरा खोल दिए थे क्योंकि मुझे वीडियो बनानी रहती है फ्रेंड, आप सबको दिखानी रहती है, तो और शाम भी हो गई थी। अगर मैं शायद सुबह में करती तो तब भी मुझे मतलब कि इतनी जल्दी खोल लेना पड़ते अपने बाल। और अगर मैं थोड़ा सा और लेट रखती तो इसका और भी अच्छा रिजल्ट मिलने वाला था यहाँ पर। तो मैंने आपको दिखा दिया है फ्रेंड, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मुझे ये बाल बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे अपने। और हाँ, आपको ध्यान धरना है फ्रेंड, इस तरीके से आपको बाल कर लेने हैं। बाल करने के बाद इसमें कंघी कभी भी नहीं करनी चाहिए। आप हो सके तो अपने जो फिंगर हैं, आपके हाथों की उंगलियां हैं, उनसे इन्हें थोड़ा सा सुलझा सकते हैं, इनकी लटों को खोल सकते हैं, बस कंघी आपको नहीं करनी है। तो फ्रेंड इसका एक फ़ायदा और होता है, अभी सर्दियों का मौसम है तो हमारे बाल इस टाइम में बहुत ज़्यादा मतलब के रूखे बेजान और दो मुँहे हो जाते हैं। और आप सभी को पता ही है कि थोड़ी सी हीट पैदा करता है जो सिल्वर फॉइल पेपर होता है, मतलब गर्म होता है, तो ये हमारे बालों के लिए और भी अच्छा होता है। इससे बेनिफिट भी मिलता है, जो हमारे बालों का दो मुँहापन है वो बहुत हद तक कम हो जाता है। इसका एक ये भी फ़ायदा होने वाला है। तो आप इस तरीके से फिंगर की मदद से अपने बालों को थोड़ा सा खोल लीजिएगा, पर कंघी इसमें हो सके तो नहीं कीजिएगा फ्रेंड। तो बस इस तरीके से मैंने आपको आज ये तरीका शेयर कर दिया है। आपसे फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए मुझे। Tata, bye bye.